दोस्तों तो एक बार फिर से स्वागत है हमारा इस YouTube चैनल mission 2 पे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग कक्षा नौवीं की गणित को स्टार्ट करने वाले हैं और दोस्तों ये गणित का आप लोग का पहला वीडियो है। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आप लोग को कक्षा नौवीं की गणित का आप लोग का फुल का फुल सॉल्यूशन कराया जाएगा, ठीक है। प्रत्येक चैप्टर को, प्रत्येक एक्सरसाइज को एक एक करके कराया जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग आज देखने वाले हैं चैप्टर 1 को, ठीक है। इस नौवीं कक्षा में आप लोग का लगभग 15 चैप्टर दिया गया है और 15 चैप्टर को हम लोग पूरा का पूरा देखेंगे, ठीक है, एक एक करके। हम लोग अभी आज देखते हैं चैप्टर 1 का और इस चैप्टर 1 को कैसे पढ़ना है उस चीज़ को हम लोग सबसे पहले देखते हैं। चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं इसको पढ़ना कैसे है, ठीक है। तो आ, ये हम लोग भाग के द्वारा पढ़ना है, ठीक है, प्रत्येक भाग। देखिए पहला वीडियो में आप लोग को भाग 1 मिलेगा, दूसरा वीडियो में भाग 2, इस तरह से आप लोग को चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। भाग 8 तक इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, ठीक है। तो हम लोग आज देखने वाले हैं भाग 1, ठीक है। भाग 2 में एक्सरसाइज 1.1 कराया जाएगा, भाग 3 में एक्सरसाइज 1.2, यानी प्रत्येक प्रश्नावली को हम लोग भाग के द्वारा पढ़ेंगे। भाग 1 में हम लोग सबसे पहले परिचय को देखेंगे और दोस्तों इस परिचय को आप लोग अगर समझ गए तो ये एक्सरसाइज जितना दिख रहा है 1.1, 1.2, 1.3 सारा आप लोग का कवर हो जाएगा लगभग, ठीक है। क्योंकि इस भाग 1 में परिचय में आप लोग को बेसिक चीज़ बताया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है शुरू से लेकर अंत तक वीडियो में ज़रूर रहिएगा, ठीक है। चलो देखिए आप लोग का संख्या पद्धति, चैप्टर का नाम क्या है, संख्या पद्धति। तो संख्या पद्धति में कौन-कौन सी संख्या आती है सबसे पहले वो देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला आता है प्रकृत संख्या। ये प्रकृत संख्या होता क्या है इस चीज़ को सबसे पहले समझते हैं, ठीक है। यह संख्याएं 1 से अनंत तक होती है, यानी कि स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, 1 से, और कहाँ तक खत्म हो रहा है, अनंत तक, यानी इसका खत्म ही नहीं होता है। जैसे कि जैसे हम लोग कोई भी मान लेते हैं 1 2 3 4 dot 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 dot, है ना। तो ये संख्या प्रकृत संख्या वैसी संख्या जो एक से स्टार्ट होता है और कहाँ तक जाता है, अनंत तक जाता है, जिसका अंत ही नहीं होता है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, प्रकृत संख्या। दोस्तों इसको आप लोग पहले भी पढ़े होंगे, बचपन में भी पढ़े होंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग दूसरा नंबर देखते हैं पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या वैसी संख्या जो 0 से कहाँ तक होती है, अनंत तक होती है, यानी कि स्टार्टिंग कहाँ से, 0 1 2 3 4 5 dot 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 dot, ठीक है। तो ये हम लोग का क्या होता है, पूर्ण संख्या जो 0 से स्टार्ट होता है, ठीक है। प्रकृत संख्या 1 से स्टार्ट होता है, पूर्ण संख्या 0 से स्टार्ट होता है, क्लियर। और कहाँ तक जाता है, अनंत तक, इसका कोई अंत ही नहीं होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं तीसरा नंबर पूर्णांक। पूर्णांक से समझने से पहले आप लोग को धनात्मक संख्या और ऋणात्मक संख्या को हम लोग जानना जरूरी है, ठीक है। धनात्मक पूर्णांक, ऋणात्मक पूर्णांक।
तो ये धनात्मक पूर्णांक होता क्या है? तो धनात्मक पूर्णांक जो प्लस में हो, जैसे कि one two three four dot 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 जितना भी होता है, ये सब क्या हमारा धनात्मक संख्या हो गया। जैसे इस जिसके आगे क्या छुपा हो, प्लस छुपा है। देखो कोई भी संख्या का हम लोग आगे प्लस देते हैं नहीं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि उसके आगे क्या होता है, प्लस होता है। तो ये सब जितना भी संख्या होता है ना दोस्तों, वो धनात्मक होता है, जो पॉजिटिव में होता है। ऋणात्मक संख्या क्या होता है, तो जो माइनस में हो, ठीक है, जो one minus one minus two, ठीक है, minus three dot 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 जो भी है, मतलब माइनस दो सौ पचपन कुछ भी लिख दो, तो ये सब क्या हमारा ऋणात्मक संख्या है। जो माइनस लग गया वो ऋणात्मक संख्या, जो प्लस लगा हुआ है वो धनात्मक संख्या। क्लियर? तो धनात्मक और ऋणात्मक जब सब समझ में आ गया तो पूर्णांक भी बहुत अच्छा से समझ में आ जाएगा। सभी पूर्ण संख्या, सभी पूर्ण संख्या में क्या क्या आता है हमारा, जीरो आता है, वन आता है, टू आता है, थ्री आता है। और तथा ऋणात्मक संख्या, ऋणात्मक संख्या क्या आता है, minus one, minus two, minus three, dot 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 dot. तो ये सब हमारा क्या हो गया, पूर्णांक संख्या, ठीक है। यानी कि जो जीरो भी हो और धनात्मक संख्या भी हो और ऋणात्मक संख्या भी हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे, पूर्णांक कहेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अगर इसको आप लोग ये एक रेखा में अगर देखना चाहते हैं तो देखिए एक रेखा होता है ऐसा बीच में, ठीक है, और बीच में होता है क्या, जीरो। अगर हम इसका राइट साइड जाते हैं, दायां साइड, तो one two three four dot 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 dot, ठीक है। और इधर हम अगर बायां साइड आते हैं तो आता है minus one, minus two, minus three, minus four, इस तरह से करके इधर जाता है आप लोगों को, ठीक है। पहले भी आप लोग इसको जानते होंगे, ठीक है, नहीं जान रहे हैं तो यहाँ से सीख लीजिए। चलो इसके बाद आता है अभाज्य संख्या। ये अभाज्य संख्या क्या होता है, एक से बड़ी वे प्राकृत संख्या, यानी एक से बड़ा होना चाहिए, सिंपल सी बात है, जो एक या स्वयं के अलावा किसी और से विभाजित ना हो, नहीं हो, ठीक है। यानी जो भी ऐसी संख्या जो अपना पहाड़ा और एक का पहाड़ा के, के अलावा किसी तीसरी पहाड़ा से ना कटता हो। जैसे मान लो कि पाँच, तो पाँच बताओ कौन कौन सा टेबल से जाता है, वन से जाता है और कितना से जाता है, फाइव से जाता है। और कोई भी तीसरा पहाड़ा से जा रहा है क्या, नहीं जा रहा है, तो पाँच हमारा क्या हो गया, पाँच हमारा क्या हो गया, अभाज्य संख्या। और भी ले लो इसी तरह से एग्जाम्पल, जैसे कि मान लो दो, दो भी हमारा क्या है, अभाज्य संख्या है। जैसे कि ये भी एक से कटता है और दो से कटता है, किसी तीसरी पहाड़ा से कटता ही नहीं है, तो हम लोग का दो भी क्या है, अभाज्य संख्या। और भी ले लो तीन हो गया, सात हो गया, इस तरह से बहुत सारे ऐसे संख्या जो कि अपना टेबल से और एक का टेबल से ही कटता है, किसी तीसरी पहाड़ा से नहीं कटता है। समझ में आ रहा है बात, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं दो, तीन भी आप लोग का इसी तरह से है, अभाज्य संख्या है, चूँकि एक और तीन से ही कटता है। पाँच हो गया, और कितना हो गया, सात हो गया, नौ होगा क्या, नहीं, नौ, नौ क्या क्यों नहीं होगा, चूँकि नौ आप लोग का एक से भी कटता है, तीन से भी कटता है और नौ से भी कटता है, मतलब कि तीन संख्या से कट रहा है, तो ये नहीं होगा, ठीक है।
नौ नहीं होगा, सात हो गया, और इसी तरह से फिर ग्यारह हो जाएगा, डॉट डॉट डॉट, बहुत सारे ऐसे संख्या है जो अभाज्य संख्या है। दोस्तों आप लोग को अगर क्वेश्चन में ऐसा पूछ दे कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या, तो दो लिख दीजिएगा एकदम, ठीक है, दो, ठीक है। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग भाज्य संख्या। भाज्य संख्या क्या होता है? एक से वे बड़ी प्राकृत संख्या जो एक या स्वयं के अलावा किसी और से विभाजित हो जाए, उसको हम लोग क्या कहेंगे? भाज्य संख्या। यानी कि जैसे मान लो कि चार, ठीक है, तो चार क्या हमारा भाज्य संख्या, क्यों? क्योंकि ये दो से भी कट रहा है, एक से भी कट रहा है और चार से भी कट रहा है, यानी कि दो के अलावा तीसरी संख्या से जब कटने लगेगा तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? भाज्य संख्या। जस्ट इसका उल्टा होता है होता है दोस्तों, ठीक है। अभाज्य संख्या में दो ही संख्या से कटना चाहिए, एक और स्वयं का, और भाज्य संख्या में अगर दो या दो से अधिक से कटने लगा तो हम लोग क्या बोलेंगे? भाज्य संख्या। क्लियर हो गया? देखो फिर से और भी हम ले लेते हैं इसका एग्जांपल, जैसे मान लो नौ, अभी हम लोग तो नौ का भी बना लिए थे कि किस किस से कट रहा है, एक से कट रहा है, तीन से कट रहा है और नौ से कट रहा है, तीन संख्या से कट रहा है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा भाज्य संख्या। क्लियर हो रहा है? अगर हम क्वेश्चन बोल दिया कि भाज्य संख्या लिखे तो भाज्य संख्या आप कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले आपको लिखना है दो तो अभाज्य है, तीन भी अभाज्य है, तो भाज्य क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, छः हो जाएगा और आठ हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ग्यारह तो नहीं होगा, दस हो जाएगा, ग्यारह नहीं होगा, बारह हो जाएगा। तो ये सब क्या हमारा भाज्य संख्या। क्लियर हो रहा है? चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग परिमेय संख्या। परिमेय संख्या क्या होता है, ठीक है। तो इन संख्याओं को p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है। परिमेय संख्या वैसी संख्या जिसे हम लोग p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, उसको क्या कहेंगे? परिमेय संख्या। जैसे दो बटा तीन, पाँच बटा चार, जिसको बट्टा के रूप में लिखो तो वो क्या है? परिमेय संख्या, सिंपल सी बात है। जैसे माइनस तीन बटा दो, माइनस में भी हो सकता है, ठीक है। तो इन संख्याओं को p बटा क्यू के रूप में जिसे लिख सकते हैं उसको हम लोग क्या कहेंगे? परिमेय संख्या। जहाँ पे एक चीज़ और इसमें जान लो ध्यान से, देखो परिमेय संख्या जैसे कि जहाँ पे q is not equal to zero, q is not equal to zero मतलब q का मान जीरो नहीं होना चाहिए। जैसे कि हम मान लो कि यहाँ पे चार बटा तीन, ये तो परिमेय संख्या है, लेकिन चार बटा जीरो का भी परिमेय संख्या नहीं होगा, क्योंकि q का मान है ना, p बटा q में q का मान कभी जीरो नहीं करना है, अगर कर दिए तो गलती है, ठीक है, वो परिमेय संख्या होगा ही नहीं। समझ में आ रहा बात? ठीक है, तो इस तरह से हो गया। परिमेय संख्या में हम लोग को लिख सकते हैं वन बटा दो है ना, चार बटा तीन, कुछ भी कुछ भी आप लिख सकते हैं, तीन माइनस तीन बटा दो, ये सब क्या है हमारा परिमेय संख्या, जो बटा के रूप में लिखें उसको हम लोग क्या बोलेंगे, जिसे p बटा क्यू के रूप में लिखें उसको परिमेय संख्या, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम लोग अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या क्या होता है? वे संख्या हैं जिन्हें p बटा क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, ठीक है, जिसको हम लोग p बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं उसको हम लोग क्या कहेंगे? अपरिमेय संख्या। जैसे जैसे हम लोग का रूट पाँच हो गया, पाई हो गया, ये सब क्या है? अपरिमेय संख्या, इसको हम लोग बटा के रूप में नहीं लिख सकते हैं। समझ में आ रहा बात? ठीक है, और इसी तरह से हम लोग आते हैं अब आगे।
वास्तविक संख्याएं, ठीक है, वास्तविक संख्याएं क्या होता है सबसे अब इसको जानते हैं। वास्तविक संख्याएं सभी संख्याओं का संग्रह। दोस्तों ऊपर हम लोग जितना भी संख्या पढ़ें, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, है ना, और भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या, जितना भी संख्या हम लोग पढ़ें, ठीक है, प्रकृत संख्या, पूर्ण संख्या, जितना भी संख्या पढ़ें, सभी संख्याओं के संग्रह को क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या। क्लास टेन में आप लोग का पहला चैप्टर का नाम ही है वास्तविक संख्याएं। तो वास्तविक संख्याएं के अंदर ही आ जाता है आप लोग का प्रकृत संख्या, पूर्ण संख्या, अभाज्य संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, मतलब सभी संख्याओं का संग्रह को क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या। क्लियर हो गया। चलो इसके बाद आ जाते हैं हम लोग वास्तविक संख्याएं हम उसके दशमलव प्रसार, ठीक है। देखो यहाँ पे आप लोग कक्षा नौवीं में यहाँ पे आप लोग का सबसे पहले क्या है कि शांत, शांत, अशांत और अशांत अनावर्ती, तीनों चीज़ को आप लोग को पढ़ना है। तो शांत किसे कहते हैं, ठीक है, अनवसानी आवृत्ति किसे कहते हैं, यानी कि उसका दूसरा नाम क्या है आप लोग का, अशांत आवृत्ति। तीसरा क्या है, अनवसानी अनावर्ती, उसका दूसरा नाम क्या है, अशांत अनावर्ती, ठीक है। तो ये तीनों क्या चीज़ होता है, तो इस स्थिति में क्या हो जाता है, शेष जीरो हो जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, शांत। जैसे जैसे मान लेते हैं यहाँ पे एक को दो से हम डिवाइड करते हैं, यानी कि एक बटा दो, इसको डिवाइड करते हैं, दो को फिर एक से करते हैं यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट लगाएंगे तो यहाँ जीरो लिख देंगे, तो दो पच्चे दस, यानी कितना आ गया, शेषफल कितना आ गया, जीरो, और इसका मान कितना आ गया, जीरो पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा शांत। अगर क्वेश्चन बोल दिया एक बटा दो क्या है, तो आपको बताना है शांत है। समझ में आ रहा है, जब शेषफल जीरो आ जाए तो हम लोग क्या बोलेंगे, शांत है, ठीक है। अब अशांत क्या है, अशांत भी हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि अशांत में आप लोग को मान लेते हैं, देखो अशांत आवृत्ति क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, अशांत आवृत्ति, और तीसरा क्या पढ़ेंगे, अशांत अनावृत्ति। तो यहाँ देखो अशांत आवृत्ति में क्या होता है, इस स्थिति में शेष की पुनरावृत्ति होती है, यानी जो शेषफल होती है उसको वो बार बार आता है। जैसे मान लो कि एक बटा तीन, देखो डिवाइड करके देखते हैं, ठीक है, एक को तीन से, तो कितना हो जाएगा, अच्छा तीन को एक से ना करना है, हाँ तीन को एक से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो लगा देंगे, पॉइंट लगा देंगे, दस हो जाएगा, तीन तिया नौ, कितना बचा एक, फिर जीरो लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है, तो तीन तिया नौ, चूँकि पॉइंट पहले से दिया हुआ है, तो फिर कितना बचा वन, फिर जीरो लगा देंगे, तीन तिया नौ, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, ये जो आ रहा है भागफल, ठीक है, यहाँ पे क्या आ रहा है कि बार बार उसका क्या हो रहा है, पुनरावृत्ति हो रही है, यानी शेषफल भी यहाँ क्या हो रही है, पुनरावृत्ति हो रही है, ठीक है। देखो बार बार शेषफल क्या हो रहा है, पुनरावृत्ति, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, आशांत आवृत्ति। इसको हम लोग लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगे, वन बटा तीन is equal to ज़ीरो पॉइंट थ्री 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 इस तरह से लिख सकते हैं। और इसको क्या कैसे लिख सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट थ्री का ऊपर हम लोग क्या दे देंगे, बार दे देंगे। बार इसलिए देंगे क्योंकि वो बार बार आ रहा है, ठीक है, वो बार बार रिपीट हो रहा है, इसीलिए ऊपर में हम लोग क्या देते हैं, बार, ठीक है। उसका मतलब क्या समझ में आता है कि तीन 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 बार बार आ रहा है, उस इसीलिए हम लोग उसमें बार लगा दिए। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे क्या है, इस स्थिति में शेष की क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अशांत आवृत्ति कहते हैं या अनवसानी आवृत्ति कहते हैं। क्लियर। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्या होता है, अशांत अनावृत्ति क्या होता है, ठीक है। तो इस स्थिति में शेष की पुनरावृत्ति नहीं होती, कभी नहीं होगा दोस्तों। जैसे कि आप लोग यहाँ पे मान लो अंडर रूट टू का वैल्यू, ठीक है, अंडर रूट टू का वैल्यू होता है one one point four one four two one three five six dot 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 dot, इसी तरह से कभी इसका शेषफल जो होता है ना दोस्तों, ये कभी इक्वल नहीं आएगा, ठीक है, कभी पुनरावृत्ति होगा ही नहीं, कभी डबल आएगा ही नहीं, मतलब कि ये बढ़ते जाएगा, पता नहीं कहाँ तक बढ़ेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है, ठीक है, डॉट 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 होते रहेगा, ठीक है। इस तरह से आप लोग का पाई भी हो जाता है, पाई का मान होता है तीन दशमलव एक चार, ये एक्चुअल में वैल्यू होता नहीं है, ठीक है। इसके आगे और भी बहुत सारी ऐसी संख्या आती रहती है, आती रहती है, आती रहती है, ये इसका जो होता है ना शेषफल का भी पुनरावृत्ति होता ही नहीं है, ठीक है, बार बार संख्या आते रहेगा, रिपीट होगा ही नहीं एक बार भी, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, आसात अनावृत्ति या फिर अनवसानी अनावृत्ति। दोस्तों आप लोग जब पढ़ेंगे एक्सरसाइज तो और ज़्यादा क्लियर होने वाला है, ठीक है। चलो अब इसके बाद हम लोग देखते हैं घातांक नियम, ठीक। चलिए अब हम लोग घातांक नियम को पढ़ेंगे। ये घातांक नियम में आप लोग का पहला नंबर होता है ए का पावर एम, ठीक है, इंटू ए का पावर एन। दोस्तों यहाँ पे आप लोग का बेस और बेस जब बराबर होगा तो हम लोग इसको लिख सकते हैं ए का पावर एम प्लस एन, ठीक है। जब बेस अगर बराबर है और इनटू में है तो पावर क्या हो जाता है, जुट जाता है। जैसे इसका एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे भी दो लिखा हुआ है और इनटू में यहाँ पे भी दो लिखा हुआ है, लेकिन इसके पावर में क्या है, दो लिखा हुआ है और तीन लिखा हुआ है। देखो बेस और बेस जब बराबर होगा तो पावर क्या होता है, जुट जाता है, यानी कि ये दो के जगह में दो लिख देंगे और पावर के जगह में दो प्लस तीन हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि दो का पावर पाँच, दो का पावर क्या हो जाएगा पाँच, और दो का पावर पाँच का मतलब कि दो को कितना बार गुना करेंगे, पाँच बार, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, तो हो जाएगा हमारा दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सबसे पहले फॉर्मूला ही आप लोग को याद करना है क्या, कि अगर बेस बराबर है और पावर, अगर बेस बराबर और इनटू में है तो पावर क्या हो जाता है, जुट जाता है। बस इस चीज़ को ध्यान रखना है आप लोग को, ठीक है। चलिए इसके बाद दूसरा नंबर में हम लोग देखते हैं। दूसरा नंबर क्या कहता है, कि अगर ये बेस ऐसा हो और यहाँ पावर दो ठो इंटू में हो ऐसा में, तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, ए का पावर m इंटू एन, ठीक है, m इंटू एन, ये चीज़ हम लोग लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे दो का पावर तीन है और इसके पावर में कितना है, दो है, ठीक है। इस तरह से जब भी रहा प्रश्न तो हम लोग क्या करेंगे, दो का पावर तीन को दो से गुना कर देंगे। क्या करेंगे, तीन को दो से गुना कर देंगे, तो तीन इंटू दो को गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, दो का पावर तीन दूनी छः, ठीक है, कितना हो जाएगा, छः। अब यहाँ पे हम लोग करेंगे, इसका मतलब क्या हुआ कि दो को कितना पर गुना करेंगे, छः बार, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, ठीक है, छः बार क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। इसका सॉल्यूशन अगर करते हैं तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ, कितना हो गया, चौंसठ हो गया, ठीक है। तो आप लोग को मेन फार्मूला याद रखना है कि अगर बेस एक हो और पावर अगर इंटू में हो तो उसको हम लोग क्या करेंगे, गुना कर देंगे, इस इस टाइप से रहा तो इस स्थिति में, ठीक है। इसके बाद हम लोग तीसरा नंबर देखते हैं। तीसरा नंबर क्या कहता है घातांक का नियम में कि अगर अगर बेस और बेस सेम हो, ठीक है, और डिवाइड में हो, तो पावर में क्या होता है ना दोस्तों, पावर घट जाता है। इस सिचुएशन में क्या करेंगे, ए का पावर m माइनस एन लिखेंगे। देखो इंटू में होता था तो क्या करते थे, प्लस कर देते थे, लेकिन अगर डिवाइड में है तो क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, दो यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे भी दो लिखा हुआ है, इसके पावर में अगर यहाँ तीन लिखा हुआ है और इसके पावर में दो लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया हम कि अगर बेस और बेस बराबर है तो उसके पावर क्या होता है, घटता है। दो का पावर क्या हो जाएगा, तीन माइनस दो इज इक्वल टू क्या लिखेंगे, दो का पावर वन इज इक्वल टू दो, ठीक है। तो आप लोग को बस इतना याद रखना है कि बेस और बेस जब बराबर हो तो पावर क्या होता है, घटता है, ठीक है। क्लियर हो रहा है। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं फोर नंबर, इसका घातांक का फोर नियम क्या कहता है। तो इसका नियम है कि अगर बेस अलग अलग हो, देखो अब थोड़ा सा चेंजेस हो गया, बेस अलग अलग हो और पावर अगर सेम हो, पावर अगर एम एम हो, ठीक है, तो इसका जो होता है आंसर, ये दोनों बेस और बेस इंटू हो जाता है, पावर एक के ठो लिखाता है, ठीक है। तो यहाँ अगर हम लोग करते हैं इसको, अगर मान लेते हैं एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ ए के जगह में दो ले लो और बी के जगह में तीन ले लो, पावर सेम रखना है, पावर क्या करना है, सेम रखना है, तो दो इंटू दो ले लो, दो और दो पावर में डाल दो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए इंटू बी क्या हो जाएगा, मल्टीपल हो जाएगा, तो दो तिया छः हो जाएगा और पावर सेम एक ही टो लिखाएगा। समझ में आ रहा है बात, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, छः इंटू छः इज इक्वल टू छत्तीस, ठीक है। तो ये तो हम एक एग्जाम्पल ले के निकल रहे हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे ऐसे संख्या हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ समझ में आप लोग को तीन ही चार चीज़ रखना है, ठीक है, कि अगर बेस बराबर हो तो पावर क्या होता है, पावर क्या होता है, जुट जाता है, ठीक है। अगर बेस बराबर हो और इनटू में हो तो पावर क्या होता है, जुटता है। अगर बेस किसमें हो, बेस डिवाइड में हो, ठीक है, बेस डिवाइड में हो तो पावर क्या होता है, घटता है। ये चीज़ दो चीज़ याद रखिएगा, तीसरा चौथा चीज़ ऑटोमेटिक याद रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग पूरा परिचय को देख लिए। अगले वीडियो में हम लोग भाग टू को देखने वाले हैं, जिसमें एक्सरसाइज को करने वाले हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा उन बच्चों को जो क्लास नाइन्थ का अच्छा से अच्छा प्रिपेयर करना चाहते हैं, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।